मैंने जेल नहीं भिजवाया। जेल तो तुम इसलिए गई क्योंकि तुमने मारपीट की, बेगुनाह पर हाथ उठाया। बस उसी की सजा काटने के लिए तुम्हें जेल में रखा।
और वो हरामजादी, वो कमीनी जिसकी वजह से मेरी माँ की मौत हुई, उसे तो आपने इस घर की महारानी बनाकर बिठाया है।
किसने कहा मैंने उसे इस घर की महारानी बनाया है? अरे बेटा, हम दोनों की तो शादी भी नहीं हुई है अब तक।
लेकिन आपने मुझे बुरा इंसान बनाया। क्या किया था मैंने? बाल ही तो खींचे थे।
क्या बाल ही खींचे थे? अरे रीढ़ की हड्डी खिसक गई थी।
तो अच्छा ही हुआ, तो उसे भी सड़क पर फेंका थे जैसे आपने मुझे फेंका।
सुनो बोमजा, बेटा तुम उसे गलत समझ रही हो। उस बेचारी को कुछ भी नहीं चाहिए, उसे हमारे परिवार का हिस्सा भी नहीं बनना, उसे मेरी जायदाद भी नहीं चाहिए।
लगता है आप उस चुड़ैल के प्यार में पूरी तरह अंधे हो गए हैं। उसे जायदाद नहीं चाहिए तो क्या चाहिए? आप उसे क्या दे सकते हो? और आपके पास पैसे के अलावा बचा ही क्या है? पर से दिन भी तो कम बचे हैं।
बस बहुत हो गया। अ, पता नहीं यह बोमजा बड़ी कब होगी। पचास के ऊपर हो चुकी है, लगता नहीं कि अब उसका कुछ होने वाला है।
जैसी है रहने दीजिए। खेल में भी आपका आज ध्यान नहीं लग रहा है। शायद मैं ही आपका मुकाबला नहीं कर पा रही।
ऐसी बात नहीं है,
ओहो,
जिंदगी में एक ही चीज पर ध्यान नहीं रख सकते, हर तरफ बराबर रखना पड़ता है।
सही कहा।
अगर कोई डर के भागा तो मारा जाएगा, पर इसका मतलब यह बिल्कुल नहीं कि शेर को पकड़ने के लिए उस पर पत्थर से वार किया जाए।